तो भगवान सबसे पहले क्या करते हैं दियान करते हैं इसनान के बाद उसके बाद विद्वान ब्रह्मनों को बुलाते हैं विद्वान ब्रह्मनों को बुला कर अपने बच्चों के साथ ज्यान ज़र सुनिएगा अपने बच्चों के साथ बेद और पुराणों की कथा सुनते क्या करते हैं? बेद और पुराणों की कथा सुनते अब बेद पुराण कथा सुनने से मिलता क्या है? भगवान की तो कता हैं इसमें तो भगवान क्यों सुनते हैं, बोले में भी सुनता हूँ, तो तुम भी सुनो, क्या मिलेगा इसमें, बोले बेद और पुराणों की कथा जब तुम सुनोगे, तो तुमें पता चलेगा के धर्म क्या है, अधर्म क्या है, सत्य क्या है, असत्य क्या है, कौन सा कर्म करना चाहि nowadays modern education gives you how to earn money only nothing else what just only how to earn money but religious education gives you how to live life what's question most important in your life tell me how to earn money and how to live life modern education does teach you 2-4 4-100 this is how to learn our education business management we learn how to learn we learn how to learn TV channels we are watching we are watching we are watching 2-4-4-6 which is the business which is the business this is how to learn how to live life and how to live life this is how to learn how to live life this is how to live life this is how to live life this is how to learn how to live life this is how to learn how to live life this is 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 how to live life में और ऐसमों को कहता ती ना सुबह में भजन चलते हैं को सांव को कथा आती है दू माँ दस वजे उसको उनके तो anywhere कि झाएक कि आ ढोगे तुम्हें सपने में भी जगनात आ रहे होंगे कीचिडी कहिलाने पडली तुम्हें कि mai जात्री में फिलम देखके सोगे तो सपना कैसा आएगा कि बुलो कि हम सो रहे हैं कोई आया सफेद लिबास सर नहीं दिख रहा है नाक गाइव है मंबत्ती लेके अचानक से मेरे रूम में प्रवेश किया तकि आसे उसने मेरा कंठ दबा दिया कि कंठ दबाने वाले का दोस्त नहीं है सपना आया क्यों क्योंकि तुम मूवी देखके सोगे और वहीं तुम भाग बस सुनके सोगतो तो सपने में भूत नहीं भूत नात दिखाई देंगे बाबा भूले नात दिखाई देंगे कृष्णा दिखाई देंगे राम दिखाई देंगे तो everything is possible आप कथा नित सुने यहीं भगवान से कृष्ण करते हैं भगवान की कथाओं की कोई सीमा नहीं है अप्रम पार है भगवान ने अपने बच्चों को भी धर्म के पथ पर उपदेश पुरानों से दिलवाया